नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके इस यूट्यूब चैनल knowledgeknorr में। दोस्तों, मेरे एक व्यूअर ने यह जानना चाहा है कि electric locomotive single cab and hood type क्यों नहीं होते, जबकि diesel locomotive single cab and double cab और हुड टाइप दोनों टाइप के होते हैं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम इसी के बारे में डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि electric locomotive single cab वाले क्यों नहीं होते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ इस इमेज में देख सकते हैं, बहुत सारे ऐसे ऐसे लोकोमोटिव हैं जो कि पुराने जमाने वाले एल्को लोकोमोटिव या फिर ईएमडी, ये जो सीरीज है, इसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सिर्फ सिंगल कैब दिया गया है, इसके पीछे कोई भी कैब नहीं दिया गया है। उसी तरह इस लोकोमोटिव में भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर सिर्फ यहाँ कैब दिया गया है, इसके आगे में कोई भी कैब नहीं दिया गया है। लोको पायलट यहीं से आगे की सारे व्यू को देखते हैं। तो दोस्तों, आखिर यहाँ पर ये जो diesel locomotive है इस टाइप के सिंगल कैब वाले होते हैं, जबकि कोई भी electric locomotive जो है उसमें सिंगल कैब नहीं होता है। अगर electric locomotive पर आप गौर करेंगे तो इसके दोनों साइड में कैब दिए रहते हैं। तो आखिर ऐसा क्यों होता है? तो दोस्तों, इस बात को आपको समझने के लिए आपको बहुत पुराने जब steam locomotive का यूज किया जाता था उस जमाने में जाना होगा। यहाँ पर होता क्या था कि जो भी लोकोमोटिव की शुरुआत सबसे पहले तो आप सभी को पता ही है steam locomotive से हुई थी। तो steam locomotive के आगे साइड में यहाँ पर बॉयलर यूनिट रहता था जिसमें कि पानी वगैरह को हीट किया जाता था। तो यहाँ पर होता क्या था कि ये जो लोको पायलट का कैब होता था इसके पीछे साइड में होते थे, यानी कि ये लंबी हुड होती थी और यहाँ से लोको पायलट ये जो आगे की साइड में देखते थे। यहाँ पर कोई भी कैब या फिर loco cab को बनाने की जगह नहीं थी, इसलिए पहले के जमाने यानी कि जब steam locomotive का यूज किया जाता था तब यहाँ पर आगे साइड में loco cab नहीं होता था। दोस्तों, दूसरी चीज क्या होती थी कि ये जो loco cab आप यहाँ पर ये कैब देख रहे हैं, इस कैब की डिजाइनिंग ऐसी की जाती थी कि यहाँ से पीछे साइड के सारे कोच वगैरह को देखा जा सके। तो इन चीजों को ध्यान में रखकर इस तरह के जो ये steam locomotive है इसमें कैब की डिजाइनिंग की जाती थी। दोस्तों, जब अमेरिकन लोकोमोटिव कंपनी एल्को ने diesel locomotive बनानी शुरू की तो वहीं से जो ये steam locomotive हैं वहीं से ये टेक्नोलॉजी को लेकर यानी कि कैब की डिजाइनिंग वहीं से आई, जिसमें इन सभी चीजों को ध्यान में रखा गया कि ये जो कैब यहाँ पर बनाया जा रहा है उसको इस जगह बनाया जाए ताकि यहाँ से आगे और पीछे दोनों साइड के व्यू को देखा जा सके। तो ये जो सिंगल कैब की डिजाइनिंग एल्को लोकोमोटिव में आई थी वह steam locomotive से ही आई थी, क्योंकि वो जो विदेशों में आप देख सकते हैं जैसा कि यहाँ पर लंबी लंबी गाड़ियां चलती हैं, इनकी लेंथ बहुत ज्यादा होती है, तो लोको पायलट दोनों साइड में ये जो ट्रेन के आगे और पीछे दोनों साइड के व्यू को देख सकें, इन चीजों को ध्यान में रखकर यहाँ पर ये जो diesel locomotive है इनके कैब की डिजाइनिंग की जाती थी। अगर मान लीजिए कि ये कैब सिर्फ आगे साइड में यहाँ पर दे दिया जाता तो यहाँ से पीछे के व्यू को लोको पायलट नहीं देख पाते थे।
इसीलिए इनकी डिजाइनिंग यहाँ पर मिडिल टर्म में रखी जाती थी, जिससे कि ये दोनों साइड में चीजों को देख सकें। और यहाँ पर ये जो दूसरी चीज क्या होती थी कि जब इनको मल्टीपल यूनिट किया जाता था तो मल्टीपल यूनिट करने से यहाँ पर एक और लोकोमोटिव जोड़ दिया जाता था इस तरह से। तो ये ऐसे कंडीशन में इन्हें टर्न करने की जरूरत ना पड़े, यानी कि दोनों साइड जो है ये चीजें लोकोमोटिव आगे पीछे चल सकें, इन चीजों को ध्यान में रखकर इस तरह के सिंगल कैब यहाँ लोकोमोटिव को बनाया जाता था। लेकिन दोस्तों इसमें दिक्कत बहुत ज़्यादा थी लोको पायलट को देखने के लिए, क्योंकि अगर मान लीजिए कि इसमें ये जो लोकोमोटिव है इस साइड देख रहे हैं तो सही है, अगर इस तरह से आप यहाँ पर इस लोकोमोटिव में देखेंगे ये जो लंबी हुड हो जा रही है तो यहाँ पर देखने में लोको पायलट को सिग्नल वगैरह बहुत दिक्कत होती है। तो इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखकर जैसे जैसे टेक्नोलॉजी चेंज होती गई तो इनमें भी मॉडिफिकेशन किया गया और diesel locomotive में भी डुअल कैब लोकोमोटिव आने लगे। लेकिन दोस्तों अब बात करें हम कि आखिर electric locomotive में यहाँ पर ये जो सिंगल कैब वाले क्यों नहीं बनाए गए, तो दोस्तों इसका सबसे मेन वजह है इसमें लगाया गया पेंटोग्राफ। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो लोकोमोटिव होते हैं इसमें क्या होता है कि हम मान लेते हैं कि इसमें जो है सिंगल कैब दिया गया है, तो सिंगल कैब से होगा क्या कि अगर मान लीजिए कि यहाँ पर कोई भी कैब नहीं है, सिर्फ एक ही कैब है, तो सिर्फ एक पेंटोग्राफ यहाँ पर दिया जाएगा। अब इस दौरान होता क्या है कि ये जो पेंटोग्राफ होते हैं इसमें जैसा कि आप सभी को पता है किसी भी चीज को खींचना ज्यादा आसान होता है उसके धकेलने के अपेक्षा में। यानी कि जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं जब ये लोकोमोटिव आगे के साइड चल रही है तो यहाँ पर इसका ये जो पीछे वाला पेंटोग्राफ है इसे अप किया गया है, और अगर ये लोकोमोटिव इस साइड चलेगी तो इसके यहाँ के पेंटोग्राफ को अप किया जाएगा, यानी कि लोकोमोटिव के हमेशा रियर पेंटोग्राफ को ऑन किया जाता है। इसका मतलब यह होता है कि जैसे मान लीजिए कि ये लोकोमोटिव आगे के साइड ऐसे चल रही है तो इसके ये देख सकते हैं इसकी डिजाइनिंग इस तरह से है, यानी कि ये इसमें जो है कोई भी ये फोर्स जो है एयर का प्रेशर इस पर नहीं पड़ेगा, एयर को ये चीरते हुए निकल जाएगी, जिससे ये जो लोकोमोटिव है इसके डैमेज होने का कोई भी खतरा नहीं होगा। वहीं अगर ये कंड, ये इस कंडीशन में यहाँ पर इस पेंटोग्राफ को अगर अप कर दिया जाएगा तो एयर का फोर्स पड़ेगा, जिससे यह पेंटोग्राफ के डैमेज होने का खतरा होता है। दूसरी चीज क्या होती है कि अगर यहाँ पर फ्रंट पेंटोग्राफ को अप किया जाएगा तो ये शीत के टाइम यानी जो ठंडी के मौसम में ओएचई वगैरह पर ये जो है यहाँ पर ओस वगैरह जम जाते हैं, तो ये जो पेंटोग्राफ है उसको कट करते हुए दोनों साइड गिराते हुए जाती है, जिससे सर्वो मोटर वगैरह यहाँ पर होते हैं उनके डैमेज होने का खतरा होता है। तीसरी चीज क्या होती है दोस्तों कि मान लीजिए कि ये जो लोकोमोटिव है किसी ऐसे ट्रैक्स पर गुजर रही है, जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर न्यूट्रल सेक्शन हो, तो किसी कारणवश ये जो लोकोमोटिव है यहाँ से क्रॉस करते हुए इस न्यूट्रल सेक्शन को यहाँ पर क्रॉस करके यहीं पर आकर रुक जाती है, तो ऐसे कंडीशन में ये जो ये पेंटोग्राफ है इसको यूज करके इस ट्रेन को यहाँ पीछे कर दिया जाएगा, या फिर आगे वाले पेंटोग्राफ को यूज करके यहाँ पर ट्रेन को आगे कर लिया जाएगा।
इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हमेशा दो पेंटोग्राफ electric locomotive में दिए गए। तो इन दोनों पेंटोग्राफ में ऐसी सेटिंग की गई है कि मान लीजिए कि यहाँ कैब में बैठा हुआ ट्यूब अगर पेंटोग्राफ को अप करने के लिए पुश बटन दबाएगा तो हमेशा पीछे वाला पेंटोग्राफ ऑन होगा। और अगर दूसरी कंडीशन में यहाँ बैठा हुआ लोको अगर पेंटोग्राफ के पुश बटन को दबाएगा तो ये वाला पेंटोग्राफ ऑन होगा। ऐसी सेटिंग की गई है। इसीलिए यहाँ पर दोनों टाइप में जो है कैब को दिए गए हैं ताकि यहाँ पर सही तरीके से इन दोनों पेंटोग्राफ को यूज में लाया जा सके। और दोस्तों, इन दोनों पेंटोग्राफ को देने का कई सारे वजह हैं, इसके कई सारे टेक्निकल रीजन हैं जिसके चलते यहाँ पर दो दो पेंटोग्राफ को दिए गए हैं। और इन दोनों पेंटोग्राफ के प्रॉपर यूटिलाइजेशन के लिए दोनों साइड कैब दिया गया है। दूसरी चीज क्या है कि ये दोनों साइड कैब देने से लोको पायलट को देखना आसान हो गया, क्योंकि इस फ्रंट से यहाँ से ये चीजों को आगे के साइड देख सकते हैं। उस तरह से अगर आप देखेंगे यहाँ पर बैक साइड से यहाँ से इन चीजों को इधर वाले साइड को देख सकते हैं। तो ये जो है चीजें हैं जिसके चलते यहाँ पर दोनों पेंटोग्राफ और दोनों साइड कैब को electric locomotive में दिया गया। दोस्तों, और तीसरी चीज क्या है कि जैसे जैसे टेक्नोलॉजी चेंज होती गई, लोगों की आवश्यकताएं, मतलब कि यहाँ पर लोको पायलट को जो प्रॉब्लम होती थी, उन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ये सारी चीज़ें की गई और समय के साथ बदलाव होते गया। चूंकि diesel locomotive तो पुराने टेक्नोलॉजी थे, ये जो एल्को मॉडल है बहुत ही पुराना टेक्नोलॉजी था, इसलिए यहाँ पर सिंगल कैब दिए गए। और जैसे जैसे टेक्नोलॉजी चेंज होती गई, electric locomotive आते गए, तो दो दो यहाँ पर कैब दिए गए उनकी ज़रूरतों यानी आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए। तो उम्मीद है आपको चीज़ें समझ में आ गई होगी कि electric locomotive में सिंगल कैब वाले जो लोकोमोटिव है वह क्यों नहीं बनाए गए, जबकि diesel locomotive में सिंगल कैब वाले भी ये diesel locomotive बनाए गए हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दीजिएगा। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।